Israel की सेना ने Hezbollah के चीफ hassan nasrallah को एक airstrike में मार दिया है। ईरान जहां इससे परेशान है, तो वहीं एक मुस्लिम देश में जश्न का माहौल है। Hezbollah के लिए यह एक बड़ा झटका है। 27 सितंबर को इजरायली एयरफोर्स ने Beirut में कई हवाई हमले किए थे। Hezbollah के हेडक्वार्टर को भी निशाना बनाया गया, जिसमें hassan nasrallah के होने की खबर थी। इजरायली धमाकों के बाद Hezbollah ने hassan nasrallah के मारे जाने को नहीं माना। ऐसी रिपोर्ट्स आती रहीं कि hassan nasrallah जिंदा है। हालांकि Israel ने साफ कहा था कि जो बम गिराए हैं उसमें Nasrallah जिंदा नहीं बच सकता। इजरायली सेना ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा, hassan nasrallah अब दुनिया को आतंकित नहीं कर पाएगा। Israel ने इस हमले में ईरान को भी बड़ा झटका दिया है, क्योंकि ईरान Revolutionary Guards के deputy commander Abbas Nilforooshan की भी हमले में मौत हुई है, जो Nasrallah के साथ मौजूद थे। ईरान के लिए अब एक बड़ी मुश्किल पैदा हो गई है, क्योंकि Hezbollah के बहाने ही ईरान Israel पर दबाव बनाता था। ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्ला अली खामनेई ने अपने बयान में Israel के हमले की निंदा करते हुए कहा कि Hezbollah को Israel खत्म नहीं कर पाएगा। Nasrallah की मौत के लगभग दो महीने पहले ही Israel ने हमास के चीफ इस्माइल हानिया को ईरान में मार डाला था। Nasrallah का मारा जाना इजरायली सेना के लिए एक बड़ी कामयाबी है, क्योंकि पिछले एक साल से गाजा का युद्ध चल रहा है। इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू मानकर चल रहे थे कि यह युद्ध कुछ ही दिनों में खत्म हो जाएगा, उसे एक साल पूरे होने वाले हैं। ऐसे में Hezbollah चीफ को मारकर वह इजरायली जनता को एक बड़ी कामयाबी दिखा सकते हैं। इसके अलावा गाजा युद्ध के बाद से ही Hezbollah Israel पर हमले करता रहा है। इस कारण उत्तरी Israel के लोग अपने घरों को छोड़कर भाग चुके हैं। hassan nasrallah की मौत के बाद यह लोग वापस अपने घरों में लौट सकते हैं। hassan nasrallah के मारे जाने की खबर सुन एक मुस्लिम देश में जश्न का माहौल है। इस देश का नाम सीरिया है। 27 सितंबर को जब Israel के हमले की खबर आई थी, तभी लोग सड़कों पर गोलीबारी कर रहे थे। लोगों के जश्न मनाने का कारण सीरिया का गृह युद्ध है। दरअसल Hezbollah शिया मुस्लिमों वाला संगठन है, जिसे शिया देश ईरान का सपोर्ट है। सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद का साथ Hezbollah ने उनके खिलाफ विद्रोह को खत्म करने के लिए दिया था। असद का विरोध करने वाले सीरियाई लोग, जिसमें ज्यादातर सुन्नी मुस्लिम हैं, वह इसी कारण hassan nasrallah से नफरत करते हैं।